हेलो इगनू स्टूरेंट्स इगनू की तरफ से आपके लिए बीग अपडेट रिलीस की गई है जो बहुत जरूरी है तो उसके बारे में डिटेस में बात करेंगे अपके जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं तो इगनू की तरफ से आपकी टेंटेटिव डेट शीट को रिवाइस कर दिया गया है तो आप 15th of October तक शाम को 6 बजे तक without late fee अपना exam form fill up कर सकते हैं इगनू में आप किस तरह से अपना exam form fill up कर सकते हैं उसके डिटेल वीडियो चैनल पर available है आप ये वीडियो देख सकते हैं लिंक आपको description में मिल जाएगा साथी साथ friends आपको December examination के लिए अपने assignments को बनाना है और submit कराना है ये इगनू का official assignment portal है तो इसी portal से आपको अपने assignments को download करना है अपने degree program को देखते हुए और आपको अपने assignments को बनाना है examination की preparation के लिए friends आप best help book purchase कर सकते हैं जहां पर आपको flat 50% off दिया जा रहा है and additional discount दिया जा रहा है 10% का on the purchase of more than 1000 रुपीज MRP आपको बात करते हैं friends आपकी update की जो है इगनू की तरफ से date sheet को लेकर यहां पर आप clearly date देख सकते हैं 27th of September mention की गई है जिसे अभी इगनू की website पर upload किया गया है so इगनू की जरफ से आपकी tentative date sheet एक बर फिर से release की गई है friends tentative date sheet का मतलब है कि इस date sheet में भी आपके changes हो सकते हैं so अगर आप scroll down करते हैं तो friends सबसे पहले check करते हैं आपके examination की commencing date जो कि 2nd of December ही बताई गई है और concluding date की अगर हम बात करें तो friends यहाँ पर mention किया गया है 9th of January 2025 चीक है तो commencing and concluding date same रखी गई है बाकी यहाँ पर changes किये गई है जिसमें बताया गया है जो आपकी course codes है friends उन्हें change कर दिया गया है जो भी date sheet आपने अपनी लिखी है friends उसे आप pre-check कीजिए जैसे कि अगर आप यहाँ पर control plus F प्रेस करते हैं तो आपके सामने search bar open हो जाता है जहाँ पर friends आप अपना course code लिख सकते हैं जैसे कि मैं आप टाइप कर रही हूँ BCOS so BCOS course यहाँ पर select हो जाएगा जो यहाँ पर आप देख सकते हैं 185 का exam है 4th of December को so इसी तरह से friends आप अपने course course चेक कर सकते हैं दुबारा से आप अपना time table बना सकते हैं और accordingly आप preparation कर सकते हैं so आप अपनी date sheet को एक बार फिर से जरूर देख लें friends बाकी instructions यहाँ पर same रखी गई है but एक important चीज़ यहाँ पर इस नई update में friends इगनू की तरफ से आपको जो मोका दिया गया था changes के लिए friends उसमें बता दिया गया है कि अगर आपका कोई भी जो course code है वो clash होता है तो अब उस पर विचार नहीं किया जाएगा जो आपके request send करने के लिए email ID बताया गया था उसे भी यहाँ से remove कर दिया गया है तो यह इगनू की तरफ से big update है new update है tentative date sheet फिर से एक बार release कर दी गई है हो सकता है आने वले सबे में आपको एक बार फिर से tentative date sheet इगनू की तरफ से देखने को मिले जिसमें changes किये जाएं बट उसके chances कम है क्योंकि friends यहाँ पर already mention किया गया है कि अब कोई भी अगर आपका program clash करता है तो उसमें changes नहीं किये जाएंगे सब चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें इगनू की तरफ से कोई भी नई update आती है हम आपको वीडियो के जरीए जरूर नोटिफाय करते हैं इगनू सजुड़े भी हर एक जानकारी पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ओन रखिएगा तो थैंक्यो फो वाचिंग दी वीडियो तिल एंड and see you soon in the next video